Hello friends, madhvi academy 2.0 का स्वागत है। आज मैं आपके लेकर आई मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक रस। ये नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी मैंने इसमें जो जो सिलेबस में सारे एक साथ ले लिए हैं, इससे बाहर आपको यूपी बोर्ड के एग्जाम में नहीं मिलेगा। और कौन सा किस क्लास में है वो आपको बताती चलूँगी साथ के साथ। फटाफट देख लेते हैं। फर्स्ट है श्रृंगार रस, ये ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में है। तो इसकी डेफिनेशन क्या है? नायक एवं नायिका के मन में स्थित स्थायी भाव रति से उत्पन्न आनंद अनुभूति को श्रृंगार रस कहते हैं। इस रस का स्थायी भाव क्या है? रति है। ये मैंने आपको यहाँ पे ही बता दिया। स्थायी भाव पूछे जाते हैं ट्वेल्थ क्लास में और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी ये पूछ ले जाते हैं, तो आपको आना चाहिए। एग्जाम्पल है, कहत नटत रीजत खीजत मिलत खिलत लजियात भरे भवन में करत है नैनन हिसो बात। ये आपको लर्न करना क्योंकि एग्जाम्पल आपको लिखना पड़ेगा डेफिनेशन के साथ। नेक्स्ट है हमारा हास्य रस। ये ट्वेल्थ में भी आता है, टेंथ में भी पूछ लिया था, दोनों क्लासों में इंपॉर्टेंट। और टेंथ के सिलेबस में हास्य रस करुण रस दोनों हैं और ट्वेल्थ में भी है। तो किसी की आकृति, वेशभूषा आदि को देखकर, बाड़ी भी आप बोल सकते हैं बाड़ी को, ठीक है, हृदय में जो खुशी का भाव उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहते हैं। और इसका स्थायी भाव क्या है? हास्य है, हास्य से हास, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने इसके दो लिए, आपको जो अच्छा लगे वो कर लेना। फर्स्ट है हमारा खीर पकाई जतन से चरखा दिया चलाए, आया कुत्ता खा गया तू बैठी ढोल बजाए। इसको पढ़ के ही हंसी आ रही है, इसमें हंसी की बातें हैं, तो आइए कौन सा रस हो गया? हास्य रस। सेकंड एग्जाम्पल हमारा हाथी जैसी देह, गेंडे जैसी चाल, तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूज जैसी चाल। ये हो गया। यहाँ पे ना गेंडे जैसी चाल, यहाँ पे चाल नहीं होगा, यहाँ पे गाल होगा। तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूज जैसे गाल, ठीक है, ये कर लेना आप। ला आएगा यहाँ पे, यहाँ पे गा कर लेना बस। हाथी जैसी देह, गेंडे जैसी चाल, तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूजे से यहाँ पे से, खरबूजे से गाल। करुण रस में क्या होता है? दुख होता है। किसी प्रिय वस्तु अथवा व्यक्ति के बिछड़ने पर हृदय में जो दुख का भाव उत्पन्न होता है उसे करुण रस कहते हैं। और इस रस का स्थायी भाव क्या है? शोक है। एग्जाम्पल है, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, यानी है तुम देखी सीता मृगनयनी। जब सीता खो जाती हैं तब राम ढूंढते हैं, तो कभी पक्षी से पूछते, कभी हिरन से पूछते हैं कि तुमने कहीं सीता को देखा है, तो वो दुखी होकर पूछते हैं। यहाँ पे करुण रस हो गया। वीर रस क्या होता है? किसी भी कठिन कार्य अथवा किसी युद्ध को करने में हृदय में जो उत्साह का भाव उत्पन्न होता है, जोश रहता है ना एक, कोई भी हमें कठिन कार्य करना है फिर, ठीक है, तो उसे वीर रस कहेंगे। इसका स्थायी भाव क्या है? उत्साह। और इसका फेमस एग्जाम्पल बुंदेलो हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी हुए तो झांसी वाली रानी थी। आपने बचपन में खूब कविता सुनी होगी तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। और ये वीर रस नाइन्थ में पूछा था, ट्वेल्थ में भी इंपॉर्टेंट है। टेंथ क्लास में ये नहीं है, टेंथ में केवल हास्य रस और करुण रस है, ये नाइन्थ में और ट्वेल्थ में पूछा जाता है। लास्ट में देखो शांत रस, ये ट्वेल्थ क्लास में है, बाकी एग्जाम्पल तो करवा ही दिया मैंने। इस रस का स्थायी भाव का निर्वेद है शांत रस का। शांत रस का किसे कहते हैं? जहाँ पे ना दुख हो, ना सुख हो, ना द्वेष हो, ना राग हो, ना कोई इच्छा हो, तो ऐसे रस को शांत रस कहते हैं। मतलब एक तरह से मोह माया से इंसान मुक्त हो जाता है, उसे किसी की चिंता नहीं होती, ठीक है ना, दुख सुख कुछ भी उसे नहीं होता, तो उस वहाँ पे क्या होगा? शांत रस होगा। एग्जाम्पल क्या है? बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। ये कबीर की लाइन है, दोहे की, तो ये भी आपने पहले सुनी होगी तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। मैंने एग्जाम्पल इजी ही रखेंगे जिससे कि आपको लर्न करने में प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह से पूरा रस का टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। इससे आपको यूपी बोर्ड के एग्जाम में इससे बाहर नहीं मिलेगा। नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा कवर हो गया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.